नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास ह्यूमन राइट में trafficking in persons and prostitution, यानी कि ट्रैफिकिंग करना व्यक्तियों के बीच में या फिर इसको एक तरह से व्यापार समझना या लोगों की, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो, उनकी खरीद फरोख्त करना, यानी कि इंसान को एक कमोडिटी समझना, वस्तु समझना और उसको खरीदना बेचना, Prostitution यानी देह व्यापार। अब ये दोनों जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपस में एक दूसरे से रिलेट करती हैं। और जो मॉडर्न कंसेप्ट है ह्यूमन राइट का, वो ये कहता है कि भाई इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम या इस तरह की कोई भी जो चीज़ है वो ह्यूमन बीइंग के बीच में एग्जिस्ट नहीं करनी चाहिए, चाहे वो ट्रैफिकिंग हो चाहे फिर या देह व्यापार हो, ये दोनों ही ह्यूमन वर्थ लाइफ जो है उसके अगेंस्ट हैं, इसलिए हम इनको कंडेम करते हैं। और जहाँ तक बात करें दोस्तों वर्ड Trafficking in Persons या ह्यूमन बीइंग, यानी कि जो इसका मीनिंग जो है एक वर्ल्ड वाइड या एक कॉमन डेफिनेशन जो International लेवल पर हो, तो वो हमें एक कन्वेंशन के प्रोटोकॉल से मिली थी। कन्वेंशन जो है वो आप देख रहे हैं यूएन कन्वेंशन जो कि फर्स्ट है, और प्रोटोकॉल जो है इसके नीचे है। इसका जो प्रोटोकॉल है इसके अंडर ही जो वर्ड था उसको इंटरनेशनली डिफाइन किया गया कि भाई Trafficking in Persons होती क्या है। तो यहाँ पर हम अगर इसकी जो डेफिनेशन है उसको देखेंगे तो इसमें कहा गया है कि भाई Trafficking in Persons का मतलब है किसी तरह का रिक्रूटमेंट यानी भर्ती करना, ट्रांसपोर्टेशन यानी कि एक शिप से या एक जहाज़ से या एक गाड़ी से ट्रांसफ़र या एक प्लेस से दूसरी प्लेस बिना इन चीज़ों के, हार्बरिंग यानी कि शरण देना किसी गलत आदमी को जो इस तरह के, अ, जो चीज़ों में इन्वॉल्व हो, और रिसीप्ट ऑफ पर्सन या व्यक्ति को प्राप्त करना या उनको you know receive करना बाय मीन्स ऑफ थ्रेट। अब इसमें कौन-कौन सी चीज़ें यूज़ हो सकती हैं? थ्रेट, धमकी देकर फोर्स यूज़ की जा सकती है, या कोर्शन अबडक्शन हो सकता है, फ्रॉड करके भी हो सकता है ना, झूठ बोल के, डिसेप्शन करके, पावर का यूज़ करके भी हो सकता है, या पोजीशन ऑफ वल्नरेबिलिटी जो है, है ना, वो भी हो सकती है कि कोई आदमी है आपके पास और आपके पास एक पोजीशन है कि आप उसको एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, या फिर गिविंग और रिसीविंग पेमेंट भी इसमें आएगा, benefit to achieve the consent of the person, ठीक है ना, ताकि उस पर्सन की जो, अ, कंसेंट है या सहमति ली जाए जिसके, जिसके अंडर इस तरह के व्यक्ति हों, है ना। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसने 10-15 व्यक्तियों को, अ, स्लेव बनाया हुआ है, तो उसकी कंसेंट लेने के लिए उसको पैसा लिया जा सकता है या दिया जा सकता है, इस तरह की चीज़ें भी हो सकती हैं। अब यहाँ पर बात की गई है एक्सप्लॉयटेशन या शोषण की, तो इस शोषण के बारे में कहा गया है कि इसमें कौन सी चीज़ें इंक्लूडेड होंगी। तो इसमें Prostitution यानी कि देह व्यापार या फिर किसी और तरह का जो यौन शोषण भी इसमें इंक्लूड होगा, फोर्स लेबर जबरन मजदूरी करवाना या इस तरह की सर्विसेज लेना, स्लेवरी यानी दास प्रथा जो है वो भी अपने आप में, और प्रैक्टिस सिमिलर टू स्लेवरी या फिर स्लेवरी या दास प्रथा से मिलती जुलती प्रैक्टिसेस, सर्विट्यूड और removal of the organ, servitude भी उसी कैटेगरी में आता है स्लेवरी के, और रिमूवल ऑफ द ऑर्गन्स यानी कि मानव अंग जो हैं उनको रिमूव करना या इस तरह की एक्टिविटीज भी उसमें इन्वॉल्व हो सकती है।
जहाँ तक बात करें दोस्तों हमारे सुप्रीम कोर्ट की, तो उसने state of Gujarat versus honourable high court of Gujarat के केस में डिफाइन किया था कि Trafficking in ह्यूमन क्या होती है, जो कि मेंशन की गई है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेईस क्लॉज ए के अंडर। तो उसमें कहा था कि भाई Trafficking in ह्यूमन बीइंग का मतलब होता है कि ट्रेड इन ह्यूमन बीइंग, यानी कि आपने मनुष्यों को वस्तु समझ लिया है, एक कमोडिटी समझ लिया कि भाई इनको भी बेचो, है ना, सरिया बेचो, सीमेंट बेचो, रेत बेचो, कपड़ा बेचो और ह्यूमन बीइंग को भी बेचो। ये एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ विकेडनेस है। जहाँ तक हम बात करें दोस्तों International कोऑपरेशन जो कि Trafficking या Prostitution के लिए हुआ, वो स्टार्टिंग हुई उसके 1904 में और उसके बाद 1910 की एक और कन्वेंशन आई। हालाँकि इसमें वाइट स्लेव ट्रैफिक की बात की गई। दोस्तों वाइट स्लेव ट्रैफिक टर्म का मतलब है तो इसका मतलब है कि भाई जो यूरोप के पीपल हैं उनकी Trafficking स्लेवरी के लिए नहीं की जा सकती, स्पेशली वाइट पीपल, ठीक है जी, उनको आप स्लेव नहीं बना सकते, ना उनकी Trafficking कर सकते हैं। फिर चाहे इसके लिए वेस्ट एशियन कंट्री हो चाहे नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री हो, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं कर सकता, ठीक है ना। और स्लेवरी जो है वो ब्लैक की ही नहीं होती थी बल्कि वाइट की होती थी। पर एक तरह से देखा जाए तो ये सेलेक्टिव जो एक तरह से एक, अ, लॉ बन गया कि भाई वाइट पीपल जो है उनकी ही, अ, जो Trafficking नहीं हो सकती स्लेवरी के लिए। तो इसको लेटर ऑन जब यूनाइटेड नेशन के अंदर कन्वेंशन हुई तो वहाँ पर इस तरह का कोई भी डिस्टिंक्शन वाइट या ब्लैक के बीच में नहीं किया गया और हर तरह की Trafficking जो थी उसको प्रोहिबिट किया गया। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे पास जो लीग ऑफ नेशन थी उसके अंडर कुछ कन्वेंशन थी जो कि 21 या 22 की कह लीजिए, और उसके बाद 1933 की आई जो कि वाइट स्लेव ट्रेड जो था उसको एलिमिनेट करने के लिए थी। पर लेटर ऑन जो यूनाइटेड नेशन की कन्वेंशन थी वो 1950 में हुई, जो कि आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। इस कन्वेंशन को इंडिया के द्वारा या भारत के द्वारा जो रेटिफिकेशन दी गई थी वो 1950 यानी 1950 को दी गई थी, जिसके बाद की एक एक्ट भी 1956 यानी कि 1956 को इनेक्ट किया गया, जिसे कि the suppression of immoral traffic in women and girls act के नाम से जाना जाता था। इसके बाद 1986 का भी इमोरल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट है जो कि अमेंडेड वर्जन ही था 1956 के एक्ट का। 1950 के इस कन्वेंशन के कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट जो है उसको डिस्कस करते हैं, जिसमें से आर्टिकल फर्स्ट है, जिसमें कि ये कहा गया कि भाई इस तरह की जो भी एक्टिविटी में जो व्यक्ति इन्वॉल्व होगा, स्टेट इस बात को यकीनी करें कि उनको पनिशमेंट दी जा सके, और इसमें जो विक्टिम है अगर उन्होंने कंसेंट दी भी है तो भी उस कंसेंट को उनकी पनिशमेंट में किसी तरह की कोई रुकावट ना समझा जाए।
नेक्स्ट है फ्रेंड आर्टिकल नंबर टू, जिसमें कि ये कहा गया है कि वह स्टेट पार्टी जो इस बात के लिए सहमत है कि वो किसी भी पर्सन को पनिश कर सकती हैं जो कि जो Prostitution या ब्रोथल या जिसे वेश्यालय या चकला कहा जाता है उसको मैनेज करता है या उसके लिए बिल्डिंग किराए पे देता है या इस तरह की चीज़ें करता है तो उसको भी पनिशमेंट दी जा सकती है। आर्टिकल तीन के अंदर ये प्रोविज़न की गई है कि जो भी एक्ट आर्टिकल वन और टू के अंदर बताए गए हैं उनका अगर कमीशन होता है तो उसके लिए punishment to the extent of permitting by the domestic law होनी चाहिए, यानी कि जहाँ तक आपके जो म्यूनसिपल लॉ है किसी कंट्री का अगर वो परमिट होता है तो वहाँ पर पनिशमेंट उसके लिए होनी चाहिए, जो कि आर्टिकल वन और टू के अंदर एक्ट बताए गए हैं।
आर्टिकल नंबर फोर में कहा गया है कि भाई अगर किसी तरह का International पार्टिसिपेशन या किसी तरह का कोई अंतर्राष्ट्रीय जो है, जो इसमें जो पार्टिसिपेशन किया जाता है, जो एक्ट आर्टिकल वन और टू के अंदर बताए गए हैं तो उनको भी पनिश किया जा सकता है। बट अगेन आपको म्यूनसिपल लॉ को यहाँ पर ध्यान में रखना पड़ेगा। International पार्टिसिपेशन से यहाँ मतलब है जैसे कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री Trafficking की जाती है, तीसरी, चौथी, पांचवी, इस तरह से जो चेन बनी होती है, अगर उस तरह से कोई ऑफेंस होता है आर्टिकल वन और टू के अंडर तो उसको भी पनिश किया जाएगा। आर्टिकल 16 यानी 16 में यह बताया गया है कि पार्टी जो है public, private, educational, health, social, economic या अदर रिलेटेड सर्विसेज से क्या करेंगी, इस तरह के मेजर अडॉप्ट करेंगी जिससे कि Prostitution या जो वेश्यालय है, जब वेश्यावृत्ति है, इसको कम किया जा सके एंड रिहेबिलिटेशन और उनका पुनर्स्थापन किया जाए, यानी कि उनको स्थापित किया जाए, उनको नौकरी दी जाए, उनको काम दिया जाए, उनके जो प्रॉब्लम है उनको सॉल्व किया जाए, उनका सोशल एडजस्टमेंट किया जाए जो विक्टिम होंगे Prostitution के और अदर ऑफेंसेस के जो कि refer to in the present convention, जो कि प्रेजेंटली जो कन्वेंशन है ये इसमें बताए गए हैं। आर्टिकल 25 में ये कहा है कि अगर स्टेट पार्टी जो है वो चाहें तो वो इस कन्वेंशन से बाहर भी जा सकती है ना, ज्वाइन भी कर सकती हैं और इससे इजेक्ट कर सकती हैं, इससे निकल भी सकती हैं। पर उसके लिए क्या होगा कि उसके लिए आपको पाँच साल वेट करना पड़ेगा और ये पाँच साल का पीरियड कब से होगा, जिस दिन से वो लागू होगी कन्वेंशन। यानी कि अगर आज कन्वेंशन लागू होती है तो अगले पाँच साल तक तो आप बाहर नहीं जा सकते हैं, पर जैसे ही आपके पाँच साल कंप्लीट होंगे तो आप उसको छोड़ भी सकते हैं कन्वेंशन को कि भाई हमें नहीं बनना है इसकी पार्टी, जहाँ हम इसकी पार्टी बने थे अब हम इससे बाहर निकलना चाहते हैं। आर्टिकल 27 जो है उसमें ये कहा गया है कि पार्टी जो है वो इस कन्वेंशन का जो लॉ है उसको अपने डोमेस्टिक लेवल यानी कि म्यूनसिपल लॉ में भी इम्प्लीमेंट करेंगी, है ना। आप जानते हैं कि ये एक जो है स्ट्रेटजी होती है जो यूनाइटेड नेशन है उसके अंदर जो कन्वेंशन होती है कि भाई हम इस कन्वेंशन को कर रहे हैं, आप यहाँ पार्टी बनी हुई हैं, तो हम ये भी आपसे अपेक्षा करते हैं कि आप इन लॉ को अपने डोमेस्टिक यानी कि म्यूनसिपल लॉ के अंडर उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें, करेंगे ताकि उसका जो इम्पैक्ट है वो हमें ग्लोबली देखने को मिले। Now friend, after this convention commitment और जो लॉ बनाए गए हैं National या International लेवल पर इन सब चीज़ों को, Trafficking को, Prostitution को रोकने के लिए, क्या ये सफल हुए हैं? तो हम कह सकते हैं कि ये कोई ज़्यादा सफल नहीं हुए हैं, क्योंकि अब भी जो चीज़ें हैं वो अलग-अलग रूप में काम कर रही हैं, है ना। जब आप किसी चीज़ को एक तरफ से होने से रोकते हो तो वो अपना रूप, आकार, स्ट्रेटजी या मॉडस ऑपरेंडी जो है वो बदल के दूसरे तरीके से काम करना शुरू कर देती है। तो यही जो समस्या है वो अभी चल रही है कि ये चीज़ें जो है जैसे पहले होती थी वैसे तो नहीं होती हैं, पर उन्होंने अपना जो एक काम करने का तरीका है वो बदल लिया है और वो आज भी हो रही हैं। और आजकल तो क्योंकि इंटरनेट है, ऑनलाइन है, डेटिंग ऐप है और इस तरह की चीज़ें हैं, तो वहाँ पर ये चीज़ें और आसान हो जाती हैं।
नेक्स्ट फ्रेंड थोड़ी सी बात करते हैं अब Trafficking in Prostitution की इन इंडिया में। तो हमारा संविधान जो है उसमें तो वो ये मौलिक अधिकार के रूप में आर्टिकल 23 क्लॉज 1 में डाला गया है कि भाई जो Trafficking in human being होगी वो नहीं होनी चाहिए, उसको प्रोहिबिट किया गया है। और एनी कंट्रावेंशन अगर की जाती है यानी कि इसका उल्लंघन किया जाता है तो वो फिर एक ऑफेंस होगी, पनिशेबल, जो भी लॉ के अंदर प्रोविजन होगी उसके अकॉर्डिंगली आपको सज़ा दी जाएगी। और ये जो राइट है यानी कि prohibiting traffic in human being, वो आपको state as well as individual के अगेंस्ट भी प्राप्त है। यानी कि आप स्टेट तो उसको तो कटघरे में ला ही सकते हो, इंडिविजुअल को कर रहा है तो उसको भी जो घसीट सकते हो आप कोर्ट में। और इसी में आप देखेंगे कि हमारे पास 1956 का एक्ट आया और फिर 1986 का एक्ट आया और उसके बाद हमारे पास आया 2006 का एक्ट, ठीक है ना, जो कि इमोरल ट्रैफिकिंग इन सब चीज़ों से जुड़े हुए थे। तो ये अब देखा जाए तो ये जो हमारे पास जो International कन्वेंशन या यूनाइटेड नेशन की कन्वेंशन थी इमोरल ट्रैफिकिंग पर या Prostitution पर, उसका बड़ा योगदान रहा हमारे लिए एक जो डोमेस्टिक या म्यूनसिपल लॉ बनाने में। अब फ्रेंड यहाँ पर इतनी सारी प्रोविज़न, चाहे वो संविधान में हो चाहे वो अदर एक्ट में हो, ये सब होने के बावजूद भी जो है वो ट्रैफिकिंग जो Prostitution है उसको हम रोकने में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुए हैं। आपको इस तरह की ट्रैफिकिंग देखने को मिल जाएगी और केसेस भी आपको जो न्यूज़पेपर में देखने को मिल जाएँगे। इवन समटाइम जो फॉरेन कंट्री थी उन्होंने हम पर बैन लगाने की कोशिश भी की है, क्योंकि हम जो ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट जो काम करना था हमें या एक्शन लेना था वो हम लेने में उस हद तक सफल नहीं हुए। गर्ल्स फ्रॉम नेपाल, यानी कि जो नेपाल से जो लड़कियां हैं वो ट्रैफिक की जाती हैं इंडिया में एवरी डे, और इनमें से कुछ गर्ल तो ब्रॉथल या जो चकला घर या वेश्यालय है उसमें भेज दी जाती हैं और कई जो है वो अदर कंट्री को एक ट्रांजिट के रूप में इंडिया को यूज़ करके भेजी जाती हैं। नो फ्रेंड, अंत में हम अगर बात करें कि भाई किया क्या जा सकता है, है ना, समस्या तो बहुत बड़ी है, बहुत विकराल है, तो इसके लिए क्या किया जा सकता है। तो इसमें जो फर्स्ट स्टेप है वो इरेडिकेटिंग the poverty, यानी जो गरीबी है उसको ख़त्म किया जाए, खासकर उन स्पेसिफिक एरिया में जहाँ पर इस तरह की प्रॉब्लम होती है। दूसरा, एजुकेशन उन सभी को जो कि इस तरह की एक्टिविटी के विक्टिम हो सकते हैं, फ्यूचर विक्टिम जो हैं। तीसरा, good communication and coordination among the countries, यानी जितने भी देश हैं वो अपने में एक अच्छा तालमेल रखें, एक अच्छा, अ, संचार रखें, ताकि जो चीज़ें हैं उनको रोका जाए, उनको कंट्रोल किया जा सके। और rescue process should be fast and effective, यानी जब भी इस तरह के कोई छापे डाले जाते हैं, जब कोई मुहिम चलाई जाती है तो उसमें जो रेस्क्यू होता है वो बहुत ज़्यादा फास्ट और कारगर होना चाहिए, यानी कि तेज़ी से और कारगर उपाय होना चाहिए या उनका रेस्क्यू होना चाहिए। नंबर फाइव है Everyone involved should be severely punished including parent और गार्डियन, यानी कि जो भी कोई इसमें इन्वॉल्व होता है Trafficking में या Prostitution में, उसको दंड मिलना चाहिए, उसको सज़ा मिलनी चाहिए कठिन। और अगर इसमें पेरेंट्स, माता पिता या कोई और उनका संरक्षक जो है वो होता है तो उसको भी अच्छी सज़ा यहाँ पर देनी चाहिए ताकि उसका एग्जाम्पल सेट किया जा सके। और लास्ट में सिक्स पॉइंट है हमारे पास कि जो अनएम्प्लॉयमेंट है यानी जो बेरोज़गारी है उसको भी समाप्त किया जा सके, लोगों को रोज़गार दिया जा सके और उनको अपने पैरों पर खड़ा किया जा सके, ये सरकार की प्रायोरिटी होनी चाहिए। धन्यवाद।